गिट्टी खदान इलाके में दो सहेलियों पर कार चढ़ाए जाने के मामले में गिट्टी खदान पुलिस ने घटना के तीन सप्ताह बाद कार चालक तेईस वर्षीय आरोपी कमलेश चिरंजीव विश्वकर्मा को गिरफ्तार किया है। गिट्टी खदान पुलिस का कहना है कि आरोपी कार चालक को पहले सूचना पत्र देकर छोड़ दिया गया था। गुरुवार की रात उसे गिरफ्तार किया गया है। शुक्रवार को उसे न्यायालय में पेश किया जाएगा।
गिट्टी खदान इलाके के शिवाजी चौक के समीप सुबह टहलने गई ममता संजय आदमने और उनकी सहेली वंदना अजय पाटिल को कार ने कुचल दिया था। घटना में दोनों महिलाएं गंभीर रूप से जख्मी हो गई। पुलिस द्वारा आरोपी कार चालक की खोजबीन कर उसे पकड़ा गया। बताया जाता है कि इस प्रकरण के सामने आने के बाद पुलिस ने धारा तीन सौ सैंतीस, तीन सौ अड़तीस के तहत मामला दर्ज किया था, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को सूचना पत्र देकर छोड़ दिया था। पुणे एक्सीडेंट के बाद मामला तुल न पकड़े, इसलिए गौर करते हुए आरोपी की गिरफ्तारी की जाने की बात लोग कह रहे हैं।
जो गिट्टीखदान पुलिस का जो सात तारीख का जो ऑफेंस रजिस्टर हुआ एक्सीडेंट में, जहाँ मीडिया पे सीसीटीवी जो फुटेज वायरल हुआ था, उसके बारे में आ, आज आज हमने आरोपी अरेस्ट किया है और जो व्हीकल भी ताबे में लिए। इसके ऊपर अभी एक्सीडेंट के चार्जेस है, लेकिन और कुछ क्या इंटेंशन था, जो वायरल क्लिप हुई वो उसका इंटेंशन क्या था और वो ड्राइवर उसमें नशे में था क्या नहीं था, और आज और कुछ इसमें जो इन्वेस्टिगेशन करना है इसलिए उसको अरेस्ट किया है।
पुणे की घटना के बाद एक्सीडेंट के सभी मामलों में पुलिस का रवैया सख्त दिख रहा है। इस मामले में पुलिस भी सख्त कार्रवाई करेगी, ऐसा नजर आ रहा है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ प्रकाश श्रृंखलवार, BCN news nagpur.